दोस्तो नमस्कार मैं जितेन कुमार तो इस वेडियो में हम जानेंगे कि Profit Up Mobile Application से कैसे Fund Transfer किया जाता है और कैसे Payout किया जाता है तो सबसे पहले आपको अपने Profit Up Mobile Application में आना है आपको अपना ID और Password डालना है इसके बाद आपको यहाँ पे अपना जो भी question आपने डाला होगा उस answer को select करना है इसके बाद submit कर देना है इसके बाद कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा सबसे उपर left side में आपको home का button दिखेगा उसमें आपको click करना है इसके बाद आपको fund transfer में जाना है fund transfer में क्लिक करेंगे तो कुछ तरह का आपको interface देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको दिखेगा Payne, Payout, UPI Payment अगर Payne के थुरू अगर आप करते हैं तो आप net banking के थुरू आप कर पाएंगे अपना Payne fund transfer डिमेट में और अगर UPI में select करते हैं तो आपको एक next page open होगा कुछ इस तरह का page आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे आपको अपना client ID और pen number डालना है pen number जो है capital letter में डालना है इसके बाद आपको UPI में select करना है तो आपको अगर net banking से करना है तो net banking और UPI से करना है तो UPI से इसके बाद मैं submit कर दूँगा submit करने के बाद यहाँ पे मेरा सब कुछ दिख जाएगा मेरी UPI ID दिख जाएगी जो मैंने पहले से ही add कर रखे है आप UPI ID अपनी यहाँ पे डाल दीजेगा इसके बाद जो भी amount आपको डालना है जैसे मुझे 500 रुपे डालना है 500 डालूँगा और submit करूँगा submit करते ही एक next page open होगा इसके बाद आपको अपने UPI में जाना है UPI के फोन पे में जाना है वहाँ पे आपको एक notification दिखेगा उस notification में आपको क्लिक करना है और अपने फोन पे के अंदर जाना है आपको कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा आप simple सा pay वारी बटन में क्लिक कर करेंगे तो आपका UPI pin मागेगा पिंड डालने के बाद submit करेंगे तो आपका payment हो जाएगा इसके बाद आपको back home पे जाना है home पे जाने के बाद जहां पे margin अब लेवल दिखा हुआ है वहाँ पे आपको अपना फेंड चेक करना है वहाँ पे आपको आपका fund पूरा सो हो ज fund टास्वर में जाने के बाद आपको कुछ इस तरह का आपकी स्क्रीन पे दिखेगा आपको सिग्मेंट सेलेक्ट करना है cash,fo,cvr मतलग cash future और currency एक्शेंज में सेलेक्ट करना है जैसे आपको अगर cash future option में काम करना है तो nsc सेलेक्ट करेंगे और अगर आपको commodity में काम करना ह तो आपको क्या करना पड़ेगा mcx में सेलेक्ट करना पड़ेगा जैसे मुझे nsc में काम करना है cash future option में जैसे इसमें सेलेक्ट करेंगे तो आपको सारी details दिख जाएगी आपका bank कौन सा है आपका ifc code इसके बाद सबसे नीचे आप देखेंगे amount in rupees मतलब आपको कितने fund डा करना है तो simple सा 500 इसमें क्लिक करूँगा और submit कर दूँगा मैं submit जैसे ही करूँगा इसके बाद यहां लिखे रहेगा your merchant reference number is transaction is यह इसके बाद ok में क्लिक करूँगा एक नया page open होगा यह देखें इस तरह का page open होगा ठीक है यहां पे आप अपना mobile number आप डाल दीजे डालना ह इसके बाद pay using net banking में आपको क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का interface देखने क्यों मिलेगा तो आप यहां पर अपना user ID पासवर्ट डालिए इसके बाद login कर लिजे login करने के बाद directly आप उसमें submit में क्लिक करेंगे आपको एक OTP आएगा उस OTP को डालिए और आपका payment process हो जाएगा इसके बाद back जाके आप margin available में अपना fund चेक कर सकते हैं कि कि कितना आया fund की नहीं आया है अगर आपको payout करना है तो simple सा आपको home button में क्लिक करना है आपको funds में जाना है funds में जाने के बाद जहाँ पे payout लिखा है वहाँ पे आपको क्लिक करना है जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का interface देखने को मिलेगा आपका जितना amount settlement है वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा जैसे कि मेरा amount settlement है 2911 रुपए इतना payout में कर सकता हूँ एक बज़े से पहले आप payout करेंगे तो same day आपको पैसा आपके bank account में शाड़े शे बज़े के बाद मिल जाएगा अगर एक बज़े के बाद आप करेंगे तो अगले दिन आपको शाड़े शे बज़े के बाद आपके bank account में पैसा सेलेक्ट किया सिंपल सा मैं amount डालूँगा और इसके बाद मैं submit कर दूँगा तो आपका payout लग जाएगा तो इस तरह से आप payout pane कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें